मेरट के परतापुर ठाना शेत्र के चदसारा गाउं में समराथ अशोक इंटर कॉलेज के अध्यापक प्रदीप कुमार के छात्र को किसी बात को लेकर डाटने पर गुसाई चात्र ने कोलेज की छुटी होने पर अध्यापक प्रदीब कुमार को कोलेज के बाहर रुख लिया और गाली गलोच करते हुए उसे जान से मानने की धमकी दी इस बात का जब विरूत अध्यापक ने किया तो अर्शत ने अपने साथियों के साथ मिलकर अध्यापक परदीप पर तमंचे से फायर कर दिया जिसमें अध्यापक के साथ वहां खड़े कई और अध्यापक बाल-बाल बच गए कॉलिस से बाहर निकलते चात्रों को देग आरोपी चात्र परिशत अपने साथियों के साथ वहां से फरार हो गया जिसके बाद परतापुर्ट थाने पहुंचे अध्यापकों ने आरोपी चात्र के खिलाफ तहरीर दी और मुकदमा दर्श करने की मांगी वह पॉलिस मामले की जाज पर जुट कई है दिवास जिली की टॉक खुर तहसील में ग्राम रिचडिया के शास्के प्रात्पिक विध्याले में नियमों की धज्या उड़ाई जा रही है ग्रामीनों को कहना है कि दोनों शिक्षक समय पर स्कूल ही नहीं आते पहुँचते हैं और समय से पहले दोपैर में ही छुट्टी करके घर वापस चले जाते है ग्रामीनों को कहना है कि शिक्षकों के द्वारा चात्रों के साथ खेलवाड किया जा रहा है हम मेडिया से हैं हिंदुस्तान यूज नेटवर्म क्या नाम है आपका इसी विद्याले से हैं तो आप समय से पहले चले गए लेकिन यह जानकारी के आप ऐसा तो नहीं साड़े तीन बजी स्कूल बंद करके चले जाएं तो इसलिए तो मेडम बोले मेरे को चलना है तो प्रता अध्यापक भारत कहने को तो एक क्रिशी प्रथान देश है लेकिन अब इसकी नीतियों में किसान के हितों के प्रती लगतार नाराज की पूर्ण रवईया अपनाया जा रहा है हमारे इस बात का सबूत उत्तर प्रदेश विदुद निगम की नई नीती साफ बता रही है जिसमें उन्होंने किसान के घर में दो भैसों से जादा होने पर कमर्शन मीटर लगाए जाने का आदेश सारी कर दिया है जिसके बाद से ही किसानों में बेहत द्रोश है किसानों का कहना है कि दो बैसों से जादा ही वे अपने घर में रखते हैं लेकिन सरकार का यह रवया ठीक नहीं है हमने जब इस बाबत यूपी सीयल के गाजयबाद प्रमुक्ष से बात की तो हुरों ने बताया कि यह कानून सिर्फ दूद बेचने वालों पर लागू होगा लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि सरकार को कैसे पते चलेगा कि कौन दूद घर में इस्तिमाल कर रहा है और कौन बेच रहा है कोई आजिस्त दिया गया है कि तो उसको कमर्शल कनेक्शन लेना चाहिए और इसमें जो आप यह बात कर रहे हैं दो भेंसों वाली यदि कोई डेरी है और उससे को व्यापार कर रहा है तो उसको हमें कमर्शल सेनी में आता है और इसलिए उपोक्ताओं को सभी को सला दे जाती है ज़िए आपको यह डेरी के रूप में को व्यापार कर रहा है तो आप कमर्शल कनेक्शन लेके अपना कार पोन करें गाज़ेबात में लोनी पुलिस ने एक ऐसे गैंग का परदा फाश किया है जो फर्जी दस्तावेजों के आधार पर गाड़िया फाइनस कराता था और उन्हें बेच दिया करता था अब तक इस गैंग ने कई बड़ी वारदातों को अंजाम दिया है बैंकों को चूना लगाने के लिए यहनों ने कई बार फर्जी दस्तावेजों का इस्तमाल भी किया वहीं पुलिस इस पूरे मामले की जांच परताल कर रहे है इस मामले में चार आरोपी पकड़े गए है जिनसे फर्जी दस्तावेजों के अधार पर फाइनांस कराए गए बाहन बरामत कर लिए गए है बैंकों को चूना लगाने वाले कुछ ग्रों का सदस पकड़े गए हैं क्या है पूरा मामला? यह कल अठारा तारिक को दोपर करीब सवादो बजे के करीब मोकविर की सूचना पर थाना लोनी पुलिस तता यह सोजी टीम द्वारा यह बंथला प्लाई वर से लोनी तिरहा की तरफ आते हुए एक स्विप्ट कार में चार संदिक दिलोग प्रतित हुए जिनको हमारी लोनी पुलिस तिम द्वारा पकड़ा गया पुश्टाच में पता चला कि यह अपरादी थाना कभी नगर से भी धोखा धड़ी के मुकदमे में वाल चिलते इनको गिरबतार किया गया इनके कभजे से फिर बाद में पुश्टाच में वो स्विप्ट कार तो बरामद हुई एक स्विप्ट और बरामद हुई कार एक स्कूटी च्छा आधार कार्ड और पैन कार्ड एक्तियार डाकुमेंट बरामद हुए कि कि तरीक रामद वह देवान किश स्थाच में इनके दोरे पता चला कि फरजी डाकूमेंट तयार करके जैसे फरजी आधार काड़ फरजी पैनकार तयार करके उसको बैंकों में लगाके बैंकों से दोखा दड़ी करके बैंक से लोन करा के बैंकों से कार इत्यास जो है लोन करा लेते दे ती और उसको बेज दिया करते थी था उन्हें पूर dal और इसमें हिस्षा वारती जो पकड़े गई है रादी किस तरह क्या पूपैलु कितने पढ़े लिखे हैं लिखर नहीं इसमें कुछ अच्छा पढ़े लिखे हैं भी भार्मा किया है पढ़े लिखे हैं इनकी सेच्छी प्रोफाइल है और इसमें जो मुख्य बदमास है अजीत यह मिसल गड़ी मसूरी का यह मास्टर माइंड है अंकीत है राज कुमार है और रजनीस पांडे है तो रजनीस और अजीत पहले भी कई थानों से जैन जा चुके हैं रजनीस जान बचाने वाला ही शैतान बड़ा जिहां ताजमामला थाना परतापुर शेत्र के रिठानी आख अखुला मोड से है जहां पर एक महिला ने डॉक्टर पर आरोप लगाया है कि इलाज के दुरान महिला की कुछ अश्रील तस्वीरे खीचे गई और आप डॉक्टर महिला को लगातार ब्लैक मिल कर रहा है वह इस मामले को लेकर महिला ने थाने में तहरीर दी है पोलिस ने आजश्वासन देते हुए जाच करने की बात गई है यह जो आप ठाने आयों किस मामले को लेकर रहा है क्या मामला आपका का की गटता है यह दोक्तर बंगाली यहां हम से गोपला रोड़ दे